कॉमिटी किंग कपिल शर्मा के फैंस का इंतजार जल्द खतम होने जा रहा है क्योंकि उनके फेवरिट स्टार कपिल शर्मा की फिट टीवी पर वापसी हो रही है रिपोर्ट्स के मुताबिक कपिल शर्मा एक बार फिर, दखपिल शर्मा शो के धमाकेदार ब्रैंड न्यू सीजन के साथ लौट रहे हैं. यानि, दखपिल शर्मा शो को फिर से एक बार नई तड़के के साथ पेश किया जाएगा. ये शोव फैंस को खासा पसंदाया था खुद कपिल ने कहा कि उनकी तबियत अब ठीक है और वो जल टीवी पर लोटेंगे उन्होंने खुद एक वेबसाइट को इंटरव्यू देती हुए अपने फैंस को भरोसा दिलाया कि वो जल्द ही शो के एक नई सीजन के साथ वापस आएंगे खबरों की माने तो कपिल का शो दिवाली तक ओनेर हो जाएगा ऐसे में फैंस के लिए इससे जादा और कोई खुशी की बात नहीं हो सकती आपको बता दे सुनील ग्रोवर से विवाद के बाद कपिल शर्मा का शो बंद हो गया था और इसके बाद वो एक और शो फैमली टाइम विद कपिल लेकर आये थे लेकिन कुछ एपिसोड के बाद वो शो भी बंद कर दिया गया था उसके बाद कपिल शर्मा की तबियत लगातार बिगडती रही कपिल ने शो के अलावा अपनी सेहत के बारे में भी बात की कपिल ने कहा कि कई वज़ों से मेरा स्वास्ति सही नहीं था लेकिन अब मैंने अपनी सेहत पर काफी ध्यान दिया है और इसमें तेजी से सुधार हो रहा है वही इंतनों कपिल अपनी परिवार के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंट कर रहे है हाली में उनकी कई फोटोस सोशल मीडिया में भी वारिल हुई है फोटोस भी उनका वज़न काफी बढ़ा हुआ नजर आ रहा वही ब्रेक पर जाने से पहले उन्होंने अपने फैंस के लिए कहा था कि मुझे इन सम परिशानियों से निकलने के लिए वक्त चाहिए तो वही कपिल शर्मा के फैंस को उनके पुराने वाले अंदास का इंतजार गौर्टलब है कि कपिल अपने गलत तरीके के ट्वीट के कारण चर्चा में आए था जिसके बाद उनकी एक्स गर्ल्फरेंड ने खुलासा किया था कि वो एंदिनों डिप्रेशन से गुजर रही है अपने टीवी शो के तयारी के अलावा कपिल शर्मा अपने बैनर तले पंजाबी फिल्म सन ओफ मंजीत भी बना रही है कपिल ने इस फिल्म के बारे में कहा कि उन्हें उमीद है कि दर्शकों को ये फिल्म पसंद आएगी ये फिल्म 12 ओक्टूबर 2018 को रिलीज होने जा रही है